Hello friends, how are you? I think all are fine. So KVS results की जो कट ऑफ है वो इशू कर दी गई है। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो उसमें देख लेना, यहाँ पर भी दिखा देंगे कि कट ऑफ क्या आई है। लेकिन जो बच्चे ये कह रहे थे ना कि मैम आप हाई स्कोर बता रहे हो, इतनी ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाएगी, क्योंकि जो कई इंस्टीट्यूट्स कोचिंग सेंटर्स वाले हैं जिन्होंने वीडियो डाली थी, कई कैंडिडेट्स के हमारे पास पर्सनली मैसेज भी आए थे जिनको हमारे जो कॉन्टैक्ट के बारे में या ईमेल आईडी के बारे में पता था कि मैम आपने ये क्यों बोल दिया कि 120 वालों का नहीं होगा, वन ट्वेंटी, वन फिफ्टीन वालों का नहीं होगा। उस, उन्होंने कोचिंग सेंटर का नाम भी बताया, स्पेशली मेरे पास वीडियो भी सेंड की थी, और इसीलिए मैंने उन्हीं को इस चीज़ का जो है जवाब देने के लिए ये वीडियो बनाई है कि जो ये कह रहे थे कि 112 का होगा, 120 का होगा, और जो अब आप कट ऑफ है ना वो देख सकते हो और उसके बेस पर ये बता सकते हो कि जो मैंने कट ऑफ बताई थी, जो हमने कट ऑफ क्यों, क्योंकि हम एग्ज़ाम में बैठे हुए थे और जो कैंडिडेट्स हमारे साथ लिंक में, क्योंकि उससे एक क्राइटेरिया एक पता चल जाता है कि हाँ भाई इतने तक तो कट ऑफ जाएगी, क्योंकि हमने, हम ये कहे कि हमने 100% तैयारी की थी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। जब हमने 100% तैयारी नहीं की और तब भी 130 स्कोर है, तो जिन बच्चों ने बहुत ही ज़्यादा, जो बहुत स्पेशली उसी एग्ज़ाम के लिए लगन से लगे हुए थे, तो उनका तो जाहिर सी बात है बेस्ट स्कोर होना ही था। तो इसीलिए ये नहीं कह सकते थे कि भाई इतनी कट ऑफ कम जाएगी। तो अगर आपने वो नहीं देखी तो एक बार दिखा देते हैं कि जो कट ऑफ आई है वो क्या आई है। तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन भी इसकी हमने ही दी थी कि कट ऑफ के बारे में जो नोटिफिकेशन था उसके बारे बाद तो बहुत सारी वीडियोस बन गई हैं आपकी। तो देखो ये आप देख सकते हो प्राइमरी टीचर्स की जो म्यूजिक है, क्योंकि देखो इनका तो एग्ज़ाम ही भाई थ्री, 300 का था, तो इनका तो स्टेटस ही अलग है। लेकिन जो प्राइमरी टीचर म्यूजिक का है जिसका कि एग्ज़ाम था आपका 180 का, उनकी 138 आई हुई है। तो इसी के आसपास हमारी भी कट ऑफ जो है इसी के आसपास रहने वाली है। इससे ये नहीं है कि ये 130 होगी तो वो 110 वाले भी पास हो जाएंगे, जी नहीं। तो इसके बेस पे आप आइडिया लगा सकते हो। और देखो सभी में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, आप ये देख सकते हो एससी की ओबीसी से भी ज़्यादा गई हुई है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की 128 है, ओबीसी की 127 है, एससी की 128 है, 107 है। तो ज़्यादा जो डिफरेंस है वो आपका सिर्फ एसटी में कम, अ, वाले पास हो सकते हैं, क्योंकि एसटी वालों की तो देखो जाती कम है, कम ही जाती है, तो उनका जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ उम्मीद है। लेकिन जनरल वाले अगर ये सोचते हैं ना कि 110 120 वाले हो जाएंगे तो ये आपका क्लियर भी हो जाएगा थोड़े दिनों के बाद। लेकिन पहले भी हमने बता दिया था कि भैया आप अपने दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, यहाँ पर आपका बहुत ही रेयर चांस है, या आप यही मान के चलो कि आपके चांस नेगेटिव में ही हैं। तो कई कैंडिडेट्स को ये भी हुआ था कि मैम नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए, नेगेटिव नहीं बोलना चाहिए। तो देखो सच्चाई को एक्सेप्ट करना सीखो और उसके बाद, क्योंकि अगर आप सच्चाई को एक्सेप्ट करोगे तो आप नेक्स्ट डिसीजन जो है बेटर ले पाओगे। लेकिन अगर आप सच्चाई को एक्सेप्ट नहीं करते हो, अब मैं ये मान के चलूँ कि भाई मेरा तो होना ही 100% श्योर है, तो ये बेवकूफ़ बना है, ठीक है। अगर जिस कैंडिडेट्स के नंबर हैं 120 से कम और जनरल कैटेगरी के हैं तो उनकी उम्मीद बहुत ही कम है और वो ले रहे हैं जो कोचिंग सेंटर वाले हैं सिर्फ और सिर्फ अपने क्या कह के इस चीज़ को कि भाई डेमो ले लो, डेमो ले लो, उन डेमोज़ को सेल कर रहे हैं भाई पाँच पाँच हज़ार रुपये में, तीन तीन हज़ार रुपये में कि भाई एक डेमो इतने रुपये में होगा, दो डेमो इतने रुपये में होंगे, और क्या कह रहे हैं कि भाई इसका आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलेगा। तो देखो कुछ वीडियोज़ यूट्यूब पे भी डली हुई हैं, आप उनसे भी बेनिफिट ले सकते हो, क्योंकि अगर आपको श्योरिटी है तभी पैसा लगाने का फ़ायदा है। ऐसा पैसा लगाने का हम तो वेस्टेज ऑफ मनी ही मानते हैं। बट और आगे आपकी चॉइस है कि आप क्या मानते हो और आपकी क्या राय है ये भी ज़रूर बताइएगा, और जो भी आपका स्कोर है वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So thank you so much. Video अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, और अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी और आपको ये बात चुभी है कि भी मैम नेगेटिविटी फैला रही है, नेगेटिविटी बात कर रही है, तो उसके लिए really very sorry, but negativity फैलाना हमारा काम नहीं है। हमारा काम है सिर्फ और सिर्फ सच्चाई से अवगत कराना, और ये आप भी और हम भी काफ़ी अच्छे से जानते हैं क्योंकि वेल एजुकेटेड हैं। तो हर एक बात मीठी मीठी बात अच्छी नहीं होती, कुछ कड़वी बातें भी अच्छी होती हैं, तो इस चीज़ को एक्सेप्ट कीजिएगा। Thank you so much.